अब दोस्तों तो अभी हम लोग RSI को समझेंगे एक बार Relative Strength Index ये भी जैसे हमने समझा था कि एक Momentum Indicator है और ये Oscillator Type का है सबसे पहले हम अपने चार्ट में इस Indicator को डालते हैं तो कैसे डालेंगे MT4 में आप View में जाएंगे और Navigator में जाएंगे ठीक है ये Navigator कभी यहां पर आता है कभी यहां पर आ सकता है तो यहां पर है तो उसमें आप जाएंगे सबसे पहले इसमें दो टाइप के Indicators होते हैं एक Custom Indicators होते हैं दूसरे Inbuilt Indicators होते हैं आप इन Unbuilt Indicators में पहले Indicators में जाएंगे, Custom Indicators में नहीं जाएंगे आप, Indicators में जाएंगे और उसमें नीचे जाकर आप ढूंडेंगे Relative Strength Index ही रहा, इसको अगर आप Double Click करेंगे तो आपको मिल जाएगा 14 के पीरियड का Relative Strength Index, इसको अगर आपने OK कहा दिया, तो आपको यह मिल जाएगा चार्ट पर, अच्छा, इसमें एक और चीज़ आपको ध्यान रखने की ज़रूद है, इसकी Property अगर आपको कभी Change करने हैं तो आप इस जगह पे Click करके आप Indicator List में जाएंगे, और इस पे Click करके आप बोलेंगे Edit, ठीक है, यह जो Levels हैं, इस Level में हमेशा 50 नहीं हो करता है, कुछ लोगों में 50 होगा, कुछ लोगों में नहीं होगा, ज्यादा तर नहीं होगा, अगर नहीं होगा, तो आपको इसी तरह से, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको Right Click करना पड़ेगा, फिर कहना पड़ेगा Indicators List, इस पे Click करके Relative Strength Index पे, अगर यहाँ बहुत स आपको यह अगर समझे नहीं था, तो आपको यहाँ पर Add करना है, और Add करकर आपको कहना है, कि मुझे 50 का Level चाहिए, ठीक है, Right, अब हम लोग चार्ट पे चलते हैं, और एक Simple जो हमने जो सीखा था इसके पहले, उसको जरा याद करते हैं, हमने यह कहा था कि यह Momentum Oscillators हैं, य यह एक Level से, इस सीमा से, इस सीमा तक, Right, यहां तक, वो हमेशा Oscillate करते हैं, उपर से वो नीचे आएंगे, और फिर नीचे से वो उपर जाएंगे, ऐसे, जैसे कि यह देखिए, उपर थे हैं, अभी नीचे आए, आगे देखिए, नीचे से अभी उपर गया, और हम लोगों ने यह भी पूछा था, देखा था उस वीडियो में, कि जब यह ऊपर की तरफ होता है, इस लाइन के ऊपर होता है, तो हम इस लाइन के ऊपर के जितने भी वैल्यू से, उसको कहते हैं, ओवर सोल्ड लेवल्स, सौरी, ओवर बाट लेवल्स, सौरी, ऊपर जो होता है, वो और नीचे जो होता है वो over sold levels रहता है तो RSI का पहला थंबरूल यह है कि आप जब भी इस 70 के ऊपर इस प्रेखा को जाते हुए देखते हैं इस line को जब भी वो 70 के levels को cross करके ऊपर की तरफ जाता है इसका मतलब यह हुआ कि अभी market overbought situation में है और अभी यह top आ चुका है इस trend का top जो है शायद यहाँ पर है इसके बाद शायद market में इतने ज़्यादा buyers नहीं मिलेंगे buyers कम होंगे जाहिर है फिर आने वाले candles में थोड़ा सा pricing कम होगा देखिए देखिए दिमार यहाँ पर पहुचा हम कहांगे यार अब तो यह market में buyers कम हैं उसके बाद देखिए अब एक गंटे का चार्ट है तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नव दस ग्यारा बारा तेरा चौदा चौदा गंटे तक बिल्कुल buyers market में नहीं थे है ना market movement ही नहीं किया क्योंकि यह एक संभवित टॉप है राइट ग्रेट उसी तरह से यह भी एक संभवित टॉप है यह देखिए यह उपर गया यह देखिए यहां पर ऊपर आया यहां पर एकदम ऊपर है यह तो इस लेट गएगे अब कहीं न कहीं जब यह इंट वह ऊपर आना चालू हुआ हम कहेंगे यह न कहीं यह overbought levels में आ गया अब यहां से वो नीचे जाने की संभावना है trend नीचे की तरफ बन रहा है ठीक है उसके बाद में यह जैसे इसमें बताया गया है उसी तरह से यह देखिए यहां पर यह high बना और यह यहां पर high बना यह overbought हो गया उसके बाद में buyers कम हो गए demand कम हुआ और market नीचे गिरना शुरू हुआ नीचे गिरना शुरू हुआ और देरे देरे completely नीचे आ गया market ठीक है यहां से लेकर यहां तक यह market आ गया है top overbought situation overbought situation में आते ही हमको लगा कि शायद यह संभवित top है यहां पर इसके उपर जाने की गुझाईश थोड़ी कम है buyers dry up होंगे और सही में वैसे ही हुआ buyers dry up हुए और फिर बाद में sellers गुज गए और उन्हें पूरा इसको नीचे उतार दिया और market यहां पर आया अच्छा इस market को पुश किया पुश किया यहां तक और इसको पुश करकर लेया है oversold अब काफी ज़्यादा ताजात में बेचना हो गया विकाई हो गई काफी ताजात में हो गई यह बराबर अब शायद उतने ताजात में नहीं आएंगे बेचने वाले जैसे हमने वो गेहों के फसल की बात की थी काफी फसल काटने के बाद लोग मार्केट में आये उन्होंने पुश किया पुश किया पुश किया अब ये चरम सीमा है इस से ज़्यादा मार्केट में और बेचने वाले नहीं आ सकते हैं यह ओवर सोल्ड है, काफी बिग चुका, अब जब काफी बिग गया होता है, बेचने वाले कम होते हैं, तो जाहिर है देरे देरे करके यहां से डिमाण बढ़ेगा, जैसे आपने इधर देखा यह देखिए, देरे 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 करके डिमाण बढ़ा और मार्केट वापिस अब मार्केट वहापीस ओवर ब्राट पोजिशन में चला गया है मनलब यहां से लेकर हम देखेंगे हम एक लाइन बना देते हैं हम यह हमारा ओवर ब्राट पोजिशन था है यह हमारा ओवर ओवर बाट पोजिशन था यह देखें और यहां से मार्केट गिरा और उसके बाद में sellers ने उसको गुसाया पूरी तरह से नीचे उतारा और यहां पर आके कहीं पर यह oversold market हो गया अब हमको पता है कि market में काफी बिकाई हो चुकी है काफी लोग गुस चुके हैं और काफी बेचने वालों ने पूरा यहां पर market को नीचे गुसा दिया लेकिन अब यहां पर और ज़्यादा अब और ज़्यादा संभवित बेचने वाले नहीं आएंगे sellers नहीं आएंगे मतलब sellers कम हो जाएंगे तो automatically market में demand बढ़ेगा अगर तो market में price भी बढ़ेगा तो यहां से बढ़ना चालू हुआ price और बया गया गया यहां तक आया कहीं पर यहां पर हमको जब यह इसको उपर पहुंचा तो हमको लगा कि यार अब जो है वह market over broad position में आ गया है कि यह सायद संभवित इसका हाई है ठीक है देखें यहां पर आ जाता है यह यहां पर यह देखिया इस candle पर पहली बार बाहर निकलता है तो हम कहते हैं यार संभवित यह कहीं न कहीं इसकी हाई है काफी buyers ने यहां से यहां तक push कर दिया अब buyers भी ठक चुके हैं अब buyers नहीं आएंगे उतने ताजात में buyers नहीं आएंगे फिर market गिरना चालो हो जाता है जब buyers कम हो जाते तो sales चालो हो जाते हैं धीरे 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 करके वह देखिए इसको गुसाते हैं पूरा market को दिख र करें कि यह एक संभवित बॉटम है market का ठीक है कि यहां से अभी market शायद वापिस recover करेगा लेकिन market और नीची जाता आगे जाके और यह भी होता है आप हमेशा इसको यह नहीं समझ सकते हैं कि exactly यही उसका bottom है यही उसका top है ऐसा हम लोग कभी अनुमान नहीं लगा हम एक अनुमान लगा सकते हैं जैसे इसमें यह सही रहा यह सही रहा टॉप में और ये रहा तो अभी एक और अनुमान लगाना पड़ेगा आपको क्या है रहा है वापिस ही नीचे आया मतलब कहीं पर यही टॉप है यहां आजू बाजू में कहीं पर बॉटम है और इसके नीचे जाने की संभावना थोड़ी कम है ठीक है अब इसमें देखिए यहां पर अभी यह संभवी टॉप नहीं बन रहा है लेकिन फिर वापिस मार्केट नीचे गुस रहा है यह फिर ओवरce ओर लेवल में आ गया यह वापिस यह ओवरce बिरेट भी नहीं है आसान भी नहीं है लेकिन है आपको संभवी टॉप बॉटम जब भी टॉप बनेंगे जब भी बॉटम बनेंगे आरेसाइए दे देगा लेकिन उसके साथ-साथ आरेसाइए कभी-कभी कंफ्यूजड भी रहता है क्योंकि मार्केट जिस प्रकार से पड़ा रहता है एक ही जगह उसको लगता है कि आप बायर्स नहीं आ रहा है मोमेंटम नहीं है तो आपको उस प्रकार के सिगनल देगा लेकिन यहां देखे यहां पर जब से यह ओवर सोल्ड लेवल पर आया जब यहां पर उसने उसने आपको एक टॉप दे दिया एक्जैक्ली कह दिया कि भाई यह लो आ गया ओवर्बॉट इसमों टच किया इसके उपर थोड़ा गया इसने कह दिया कि आगया आपका ओवर्बॉट सिचुएशन यह सब क्लासिकल एक्जामपल्स हैं राइट आप मार्केट के यह देखिए यह टॉप यह बॉटम है इसने कहा अभी भाई सेवन्टी के टच करके नीचे आ गया इसका मतलब कि अब मार्केट का यह संभवित बॉटम है मार्केट यहां से उचलना चाहिए और मार्केट उसी तरह से उचलता है यह देखिए वापिस एक दूसरा क्लासिकल एक्जाम्पल यहां पर लगा और कहता है कि यह टॉप है और वहां से मार्केट गिरा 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 सीधा यहां तक आया है ना यहां तक आया यहां तक यह इसमें नीचे इतना लगा नहीं नीचे यह यहां पर आया आप कहाएंगे कि शायद यह यहां पर भी यहां पर इसके पहले ही आ गया कि यह संभवित OVERSolD लेवल है ठीक है इसके पहले जस्थ पहले आया और यहां से जब यह नीचे आया यहां से यह यह इसका बॉटम हो सकता है आज बाज में कहीं बॉटम है और उस बॉटम के नीचे से क्योंकि यह ओवर सोल लेबल है सेलर्स यहां पर खाली हो गया है अब सेलर्स यहां पर ज्यादा एक्साइट नहीं है ज़्यादा sellers का contribution नहीं है अगर sellers market में से निकल जाएंगे तो जाहिर है, demand बढ़ेगा और खरीदने वाले की ताजा ज़्यादा रहेगी तो automatically buyers आएंगे ये देखिए वापिस, देखा और ये देखिए, एक बहुत इसको ज़्यादा ध्यान से देखिए के लिए, कि मेरा trend कहां बदल रहा है, और दूसरी बात, कि कहां पर अपन profits भी ले सकते हैं, कर समझो आप RSI को देख रहे हैं और आपको देख रहा है कि RSI उपर पहुंच गया और बाट पोजिशन पे आपने अच्छा profit बना लिया है तो वहां से निकल जाना बैतर है क्योंकि RSI overbought position पे आगया है अब उसके उपर जाएगा नहीं, थोड़ा बहुत correction तो मारेगा है, मारेगा जैसे इधर मार रहा है देखिए आप, ये overbought position में आगया उसके बाद में sellers dry हो गए, थोड़ा time के लिए तो ये संभवित आपके लिए एक possible bottom है और उसके उपर जाते हैं तो एक possible top है, ठीक है अभी हमने April मेने से देखा अभी हम वापिस इसको जारा ध्यान से देखते हैं ये देखिए ये इसका top है सही दिया उसने exactly वहां से market गिरा ये इसका bottom है वह भी उसने सही दिया exactly यहां से market उचला ये उसका top है वापिस उसने सही दिया एक सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है ठीक है ये इसमें तोड़ा गलती हो गया लेकिन ultimately bottom इसके कहीं यहां जुबाजु है राइट, चलो ये छोता भी सही है ये वापिस उसने mix up कर दिया bottom में, राइट लेकिन यहां से सही में आपको bottom मिला और वापिस market उपर की दरफ गया ये exactly उसने top दिया बढ़िया से नीचे गिरा exactly उसने bottom दिया आपको एकदम बढ़िया से उपर गया वापिस उसने exactly आपको top दिया नीचे गिरा वापिस उसने exactly आपको bottom दिया उपर गया ये उसने top नहीं दिया आपको और ये market long trend में आगे बढ़िया और ये पूरा एक महीन आए 30 महीने तक ये देखे, पूरे एक महीने में आपको इसने maximum time उसने आपको exact top और exact bottom दिया तो इसका RSI का सबसे important use जो है वो है top और bottom को समझना या top और bottom को pick करना हो कहता है कि picking the top and picking the bottoms याद रखिए अगर समझो आप यहाँ से buy करके बैठे हैं और market जा रहा है और आप देख रहे हैं कि RSI में ऊपर market इदर पहुंच गया है मतलब यार अभी ये top तो आ गया है बराबर मेरा profit इतना बन गया है अब RSI का top आने के बाद भी मैं उसमें खड़ा रहूंगा तो जाहिर है थोड़ा तो correction आए गए आएगा और मेरे profitability में थोड़ा नीचे जाएगा तो मैं क्यों ना यहां से थोड़ा exit कर लूँ हो सकता है कि मेरा आधा जो मेरा trade है उसको मैं close करूँ और अब यहां से भी अगर समझो आपने कहीं पे sell किया और market नीचे जा रहा है जा रहा है जा रहा है और यहां पर आके आपको बोलता है कि देखो यार यह एक संबवित bottom है अब इसके नीचे चला गया है तो आप कहेंगे कि यार मैं अभी RSI ता मेरा oversold हो गया अभी sellers तो यहां पर नहीं है अगर sellers उतने नहीं होंगे तो शायद मुझे उतना और ज़्यादा profit नहीं मिलेगा क्योंकि market यहां से correction कर सकता है क्यों ना मैं इसको यहां से exit कर लूँ या आधा माल मैं बेच दो तो RSI आपको tops और bottoms को pick करने के लिए बोलता है RSI आपको मदद करता है यह बताने में कि भाई जहां पर top है यहां पर आपका overbought हो चुका है और अब buyers नहीं है ज़्यादा और यहां पर oversold हो चुका है अब यहां पर sellers नहीं है यहां पर buyers नहीं है और यहां पर sellers नहीं है यह चीज़ आपको बताता है और आप उसके हिसाब से decision ले सकते है ठीक है यह पहला उसका logic है ओवरबाट सिचुएशन कि अब मार्केट में बायर्ज नहीं है ओवर सोल सिचुएशन अब मार्केट में सेलर्ज नहीं है ठीक है अच्छा दूसरा पॉइंट कि इसको और दूसरा एक इंपोर्टन पहलू है इसको समझने में काफी लोग इसमें गलती करते हैं यह जो पचा मार्केट में रसी पचास के ऊपर जाता है तब ही इकंप यह ऊपर का ट्रेंड बनता है मतलब जब भी मार्केट में आरेसाई 15 के ऊपर जाता है से market 50 के ऊपर आता है तब भी market में overbought situation बनता है मतलब sorry ऊपर का trend बनता है और जब भी market में ऊपर से overbought situation से जब market में RSI नीचे आता है और 50 को cross करता तब ही market में नीचे का trend बनता है ठीक है तो अगर समझो यह जो levels है अगर यहां पर आपने का है यह तो टॉप आ गया कहीं पर इसके बाद अब इस टॉप के बाद अब मुझे निकल जाना चाहिए और आप निकल गए और यह 70 के नीचे आया आपको पता है कि शायद ही नीचे की तरफ जा रहा है जा रहा है जा रहा है लेकिन RSI का है दूसरा important यूजिंग जो ट्रिक्स है वो यह कहता है कि जब तक यह नीचे नहीं आता 50 के RSI देख रहा है आपको जब तक यह 50 के नीचे नहीं आता इस मिड लेवल के नीचे तब तक नीचे का trend नहीं बना अब ध्यान से देखिए आप यहां से लेकर यहां तक आया है almost like 80 के पास से नीचे आया है 50 तक 80 से 50 आया है तब तक मार्किट उतना नहीं गिरा यह देखिए लेकिन जब यह 50 के नीचे आ गया उसके बाद में मार्किट का मुमेंटम देखिए यहां से यहां तक में यह कितना गिरा है उसी तरह से उपर की तरफ का कि समझो मार्केट ये रहा चलो अच्छा एक्साम्पल मैं आपको दिखाता हूं यह रहा उसके जिस पहले ये देखिये अगर मार्केट नीचे से उपर की तरफ आता ये देखिये तो उसके बाद में, पचास के उपर जाने के बाद में ही मार्केट में मुमेंटम आता है, पचास के उपर जाने के बाद ही ये देखिए, यहाँ पर पचास के उपर आया, उसके बाद ही मार्केट में ये देखिए, इतने बड़े कैंडल्स बने हैं, तब तक सब छोटे regionश बन रहे हैं 50 के उपर आने के बाद ही market में momentum करता है कभी मार्केट में ट्रेंड नहीं बनता है वह हर इंडिकेटर का प्रॉबलम है और वह नहीं बनता है एकचुली लेकिन 50 के उपर आये देखे it यहां से यह नीचे से उपर आया, वाटम, ओर सोल से, आर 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 आराम से, पचास को क्रोस किया, यह देखें, यह वाले कैंडल ने पचास को क्रोस किया, उसके बादी मार्केट में मॉमेंटम बना, उपर से नीचे आया, यहां तक तो ठीक है, पचास को क्रोस किया, उसके wait करना पड़ेगा कब तक 50 को cross करने तक जब तक 50 को नहीं cross करेगा तब तक उपर का trend strong नहीं बनेगा जब तक 50 को नीचे की तरफ cross नहीं करेगा तब तक नीचे का trend strong नहीं बनेगा ठीक है तो अगर आप trend पकड़ना चाहते हैं आप कहते हैं कि चलो मेरा overbought situation से नीचे की तरफ आ रहा है तो मैं इसको कैसे इस्तमाल करूँ तो अगर वो trend आपको पकटना है तो आपको ये 50 वाले mid level line को भी मद्दे नज़र रखना पड़ेगा, अगर आप उसको नहीं समझोगे तो शायद आप उतने अच्छे से नहीं समझ पाओगे इसको ये देखिए 50 को क्रॉस किया, मार्केट ने उपर की तरफ गया, ठीक है ये उपर से नीचे आ रहा है लेकिन 50 को यहां तक इसने क्रॉस ही नहीं किया ये ओर बाट लेवल है नीचे आया लेकिन 50 को टच नहीं किया तो वापिस उपर चला गया वापिस उपर चला गया, उपर चला गया अगर अपने यहां पर टॉप पकड़ के मारा होता तो नहीं लेकिन यहां पर आके देखिए यहां पर यह देखिए ये वाले लेवल पे एक्जाक्ली पचास को क्रॉस किया उसके बाद ही मार्केट नीचे गिरा पचास को क्रॉस किया उसके बाद ही मार्केट उपर गया पचास को क्रॉस किया फिर ही मार्केट नीचे गिरा पचास को क्रॉस किया उपर गया यह देखिए यह पचास का जो लेवल है वही मार्केट में मॉमेंटम लेके आता है राइट पचास को क्रोस करने के बाद ही मार्केट में मॉमेंटम आता है जब तक वो पचास को क्रोस नहीं करता है तब तक मार्केट में कोई मॉमेंटम आता नहीं है ठीक है तो कंक्लूशन म यहाँ पर अभी over brought है, यहाँ पर अभी over sold है, राइट, हमको पता है कि इसके बाद में correction आयागा, तो हो सकता है कि हमें अच्छे profit में निकलना हो, तो हम tops और bottoms में निकल जाएं, वो एक बात है, दूसरी बात, अच्छा, आपका कितना भी strong signal मिलता हो, आप top पर जाके नहीं खर यहाँ तो आप उससे भी बच सकते हैं, कि गलत entry में नहीं गुच सकते हैं, आप देखकर एक बार अगर इसमें जलक डाल देंगे, तो आपको पता लग जाएगा क्यार सही में भी बायर्स आने वालें, या नहीं आने वालें, उससे आपको और भी जादा एक confirmation मिल जाएगा decision making में ठीक है तो RSI जो है वो आपको tops और bottoms को pick करने के लिए idea देता है number one और number two कि वो आपको trend कहां से बनने वाला है या कहां से बन रहा है उसका एक idea देता है ठीक है अच्छा लेकिन फिर क्या इसको हम थोड़ा आसान कर सकते हैं यह तो एक simple RSI का traditional तरीका है इस्तमाल करने का क्या हम इस RSI को और आसान बना सकते हैं कोई तरीका है कि जिससे इसका जो यह limitation है क्योंकि यह रेखा हैं अगर आप देखते हो इसको तो इतनी smooth रेखाएं नहीं है यह जैसे बाकी indicators की रेखाएं हैं यह तो बिल्कुल ही random और बहुत ही ज़्यादा complex रेखाएं दिखती है तो क्या हम इसको और simple कर सकते हैं और अगर उसको हम simple करेंगे तो क्या हमारा efficiency बढ़ेगा उस चीज़ को हम देखेंगे वापिस लेकिन इस से पहले कि हम उसको देखेंगे मैं चाहता हूं कि आप इसको अच्छी तरह से वापिस एक और बार समझ लें पूरी तरह से इसमें गुज जाएं और उसके बाद में ही आप आगे बढ़िए ऐसा नहीं कि आप बस एकी sitting में इसको खतम कर रहें उस तरह से नहीं एक चीज़ को देखिए उसको पचाईए और उसके बाद में आगे बढ़िए ठीक है